हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रेम शुक्ला, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में अभी जो आप स्क्रीन पर लोगो देख रहे हैं, इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और ये बहुत ही सिंपल लोगो है। तो अगर आप अपनी YouTube चैनल के लिए ऐसा ही लोगो बनाना चाहते हैं तो आप कैसे बना सकते हैं, इस वीडियो में मैं आज आपको इसका ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ। तो अगर आपको इस तरह का बनाना है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम इसको pixellab ऐप से बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में pixellab ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद ये जो न्यू टेक्स्ट है, आपको यहाँ डिलीट वाले आइकन पर क्लिक करके इसको डिलीट कर देना है। फिर आपको यहाँ थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर इमेज साइज़ में आपको जाना है और इसकी साइज़ को आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आप चाहते हो। तो मैं यहाँ पर यूट्यूब थंबनेल सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद ओके कर देना है। तो अब सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ जो एक आ, यहाँ पर आपको पहले इसका बैकग्राउंड वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ से इसमें आपको कलर में जाना है और यहाँ से आपको एक ग्रेडियंट सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर एक ब्लू कलर का ग्रेडियंट सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो ये वाला ज़्यादा अच्छा लगेगा, हम इसी को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब इतना करने के बाद आपको यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है, प्लस टेक्स्ट पर, और यहाँ पर आपको एडिट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दो अल्फ़ाबेट्स लिखने हैं जो अपने YouTube चैनल का आपके नेम है जिस अल्फ़ाबेट से। तो मैं यहाँ पर पी एस लिख दे रहा हूँ। उसके बाद ओके कर देना है। फिर आपको यहाँ पर नीचे की तरफ साइज़ में जाना है और इसकी साइज़ को आपको इंक्रीज़ कर देना है। साइज़ को इंक्रीज़ करने के बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट का ऑप्शन दिखेगा, आपको फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे तो एक फ़ॉन्ट यहाँ पर है कांजीपा, इसी फ़ॉन्ट को आपको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। फिर इसकी साइज़ को आपको इंक्रीज़ कर देना है। तो इसकी साइज़ को इंक्रीज़ करने के बाद अभी आप लोग देख रहे हैं कि इसका कुछ पार्ट यहाँ पर कट भी हो गया है। तो इसको हमको सही करने के लिए ऊपर पैडिंग के ऑप्शन में जाना है और राइट पैडिंग हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं और लेफ़्ट पैडिंग भी बढ़ा देते हैं। उसके बाद टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर हम एक ऑप्शन देख लेते हैं कलर का, आपको इसमें जाना है और यहाँ पर अभी कलर सेलेक्ट है, आपको ग्रेडियंट यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको एक इस तरह का ग्रेडियंट सेलेक्ट कर लेना है जो मैं सेलेक्ट किया हुआ हूँ। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब इतना करने के बाद आपको यहाँ पर बैकग्राउंड में कहीं भी क्लिक करना है। उसके बाद आपको शेप्स में जाना है और ये अभी एक रेक्टेंगल शेप है, आपको इसको सर्कुलर शेप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओपेसिटी आपको ज़ीरो परसेंट कर देनी है और स्ट्रोक विड्थ आपको इसका टेन तक बढ़ा देना है। उसके बाद इसकी साइज़ को आपको इस तरह से इंक्रीज़ कर देना है जैसे मैं कर रहा हूँ। उसके बाद टिक पर क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ रिलेटिव पोजीशन में जाना है और इसको इन दोनों पर क्लिक करके आपको बीच में कर देना है। तो अभी जो पी एस लिखा हुआ है, अब आपको लेयर में जाकर उसको सेलेक्ट कर लेना है और फिर से आपको यहाँ पर जाकर रिलेटिव पोजीशन में जाकर इन दोनों को क्लिक करके उसी तरह से आपको इसको भी बीच में कर लेना है। तो अब बीच में करने के बाद आपको ये जो सर्किल है आपको उसको सेलेक्ट रखना है और नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर कलर का ऑप्शन होगा, आपको इसको अनेबल कर देना है और उसके बाद ये कलर सेलेक्ट है, आपको यहाँ पर ग्रेडियंट पर क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक ग्रेडियंट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपको अच्छा लगे आप कर सकते हो। तो मैं इसी को रिकमेंड करूँगा जिसको मैंने अभी सेलेक्ट किया हुआ है, ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इसको सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको इसके टेक्स्ट वाले को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ जाना है। तो यहाँ पर अब हम इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। तो आपको कलर में जाना है, फिर इसका कलर हम और कोई रख देते हैं, ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो हम यहाँ पर जाते हैं और यहाँ से हम इसका एक कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये वाला कलर मैं इसका रख रहा हूँ, तो आपको भी यही रख लेना। तो आपका ये पूरा क्रिएट हो चुका है। अब आपको इसको सेव करना है। तो सेव करने के लिए आपको यहाँ ऊपर की तरफ सेव का आइकन दिख रहा होगा, यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको इस वाले आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेव एज इमेज पर क्लिक करना है और डायमेंशंस अभी कस्टम है, इसको आपको अल्ट्रा सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है। तो ये इमेज अब आपके गैलरी में सेव हो गई है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।